नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका STENO GURUJI यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग प्रैक्टिस करेंगे पार्लियामेंट रिपोर्टर के लिए डिक्टेशन का अभ्यास करेंगे, जो कि 140 शब्द प्रति मिनट की स्पीड से रहेगा। चाहे आप लोकसभा की तैयारी कर रहे हो या यूपी विधानसभा की स्किल टेस्ट देने जा रहे हो तो उसके लिए बेहद लाभकारी होगा। इसका पीडीएफ दोस्तों आपको हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएगा। टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो डिक्टेशन को लिख कर पाँच मिनट उसको पढ़िएगा, उसके बाद मैटर को ट्रांसक्राइब करके पीडीएफ से मिला के कमेंट में जरूर बताइएगा कितनी मिस्टेक हो रही है आपकी। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर दबाना। अपने बहुमूल्य सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में जरूर देना ताकि आने वाले वीडियो में हम और बेहतर कर पाएँ। इसके अलावा दोस्तों अगर आप daily_dictation चाहते हैं तो आप चाहें तो हमारे चैनल का मेंबरशिप ले सकते हैं, हमारे पेड ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए आप हमें मेल कर सकते हैं। हमारी मेल आईडी है studyforstenographer@gmail.com। तो ज़्यादा समय न लेते हुए चलिए शुरू करते हैं। रेडी, पाँच सेकेंड, स्टार्ट। मेरे देश भाइयों, हमें बुद्धिमत्ता के साथ ऐसी योजनाएं बनानी है जिनसे हमारी जनता का बोझ कम हो और उनके रहन सहन का स्तर ऊंचा उठे। हम किसी का बुरा नहीं चाहते, लेकिन यह बात स्पष्ट रूप से समझ लेनी चाहिए कि अपनी चिर पीड़ित जनता के हितों का ध्यान हमें सबसे पहले होना चाहिए और अन्य स्वार्थों को उनके आगे झुक जाना चाहिए। हमें अपनी दकियानूसी भूमि व्यवस्था को शीघ्र ही बदलना है और हमें एक बड़े और संतुलित पैमाने पर उद्योग व्यवसायों को उन्नत करना है जिससे कि देश की संपत्ति बढ़े और लाभ उचित रूप से वितरित हो सके। उत्पादन आज की सर्वप्रथम आवश्यकता है और उत्पादन में रुकावट डालने या उसे कम करने का प्रत्येक प्रयत्न राष्ट्र को और विशेष रूप से हमारे बहुसंख्यक श्रमिकों को हानि पहुंचा रहा है। लेकिन केवल उत्पादन पर्याप्त नहीं, क्योंकि इसका परिणाम यह हो सकता है कि संपत्ति खींचकर कुछ थोड़े से हाथों में आ जाए। उन्नति के मार्ग में यह बाधक होगा और आज के प्रसंग में अस्थिरता और संघर्ष उत्पन्न करेगा। अतएव समस्या का हल करने के लिए उचित और न्यायसंगत वितरण अत्यंत आवश्यक है। भारत सरकार के हाथ में इस समय जल प्रवाह के नियंत्रण द्वारा नदियों की घाटियों के विकास की बांधों और जल जलागारों और सिंचाई के साधनों के निर्माण और पन बिजली की शक्ति के विकास की कई बड़ी योजनाएं हैं। इनसे खाने की वस्तुओं के उत्पादन में तथा सभी तरह के औद्योगिक विकास में सहायता मिलेगी। ये कार्य सभी योजनाओं के लिए बुनियादी हैं और हम इन्हें जल्दी से जल्दी पूरा करना चाहते हैं जिससे कि जनता को इनका लाभ मिल सके। इन सब बातों के लिए शांति की स्थिति और सभी संबंधित लोगों का सहयोग और कठिन श्रम निरंतर आवश्यक है।
इसलिए हमें इन महान और करने योग्य कामों में लग जाना चाहिए और आपस में झगड़े फसाद को भूल जाना चाहिए। झगड़ा करने का समय अलग होता है और मिलजुल कर उद्योग करने का अलग, काम करने का समय अलग होता है और खेल कूद का अलग। आज ना झगड़ा करने का समय है ना बहुत खेल कूद का। यदि हम अपने देश और अपनी जनता के साथ विश्वासघात नहीं करना चाहते तो आज हमें एक दूसरे से सहयोग करना चाहिए और मिलजुल कर काम करना चाहिए और यथार्थ सद्भावना से काम करना चाहिए। मैं कुछ शब्द नागरिक तथा सैनिक राजसेवकों से कहना चाहूँगा। पुराने अंतर और भेद मिल गए हैं और आज हम सभी भारत के स्वतंत्र बेटे और बेटियां हैं और अपने देश की स्वतंत्रता का तथा उसकी सेवा में लगने का हमें गर्व है। हम समान रूप से भारत के प्रति निष्ठा रखते हैं। हमारे सामने जो कठिन समय है उसमें हमारे राजसेवकों और विशेषज्ञों को बड़े महत्व का भाग लेना है और हम एक साथी की भांति उन्हें भारत की सेवा में लगकर ऐसा करने का बुलावा देते हैं। महोदय, अखिल हैदराबाद राज्य भारत सेवक समाज के दूसरे वार्षिक सम्मेलन का उद्घाटन करते हुए मुझे बहुत प्रसन्नता हो रही है। यह संतोष और हर्ष का विषय है कि आपके राज्य में भारत सेवक समाज एक जीवित संस्था है। इस संस्था ने तीन वर्षों में महत्वपूर्ण काम किया है। आपने लोगों की सहायता तथा सहयोग से सड़कें बनाई, स्कूल और अस्पताल खोले और विपत्ति में पड़े लोगों की सहायता की। ये सभी काम बहुत आवश्यक हैं। यूँ तो हमारी पंचवर्षीय योजना का सारा कार्यक्रम ही बड़े महत्व का है, किंतु उसके अंतर्गत भारत सेवक समाज की स्थापना को मैं विशेष महत्व देता हूँ। इसका कारण यह है कि यह संस्था बिल्कुल गैर सरकारी है। सरकार का इससे केवल इतना ही संबंध है कि उसके सुझाव से इस संस्था की उत्पत्ति हुई। मेरा गैर सरकारी संस्थाओं से काफ़ी संबंध रहा है और यह मेरा दृढ़ विश्वास है कि जनसाधारण का सहयोग जितना शीघ्र और सरलता से एक गैर सरकारी संस्था प्राप्त कर सकती है और सार्वजनिक क्षेत्र में आगे बढ़ सकती है, सरकारी विभाग उतनी सरलता और गति से काम नहीं कर सकता। जब एक देश शताब्दियों की पराधीनता के बाद स्वतंत्र हुआ हो और जहां लोगों में उत्साह पैदा करना हो और उनको कर्तव्य से परिचित कराकर आगे बढ़ने का मार्ग बताना हो।
वहाँ भारत सेवक समाज जैसी संस्था राष्ट्र निर्माण के काम का बहुत ही आवश्यक अंग बन जाती है। हमें अपने देश में एक जनकल्याण राज्य की स्थापना करनी है। ऐसे राज्य में लोगों का हित और कल्याण प्रत्येक कार्यक्रम की अंतिम कसौटी है। हमें बीमारी और दरिद्रता को मार भगाना है और अभाव पर विजय पानी है। हम चाहते हैं कि स्वतंत्र भारत के सभी नागरिकों को, चाहे वे देश के किसी भी भाग में रहते हों और उनका किसी भी धर्म अथवा जात से संबंध हो, आगे बढ़ने का समान अवसर मिले और नागरिक के रूप में सबका एक जैसा अधिकार हो। जिन्हें आजकल पिछड़े हुए वर्ग या दलित जातियां कहा जाता है, वे उन्नत हों, दूसरे लोगों के साथ आ मिले, जिससे इस देश में कोई भी पिछड़ा हुआ या दलित ना कहा जा सके। जनसाधारण में इन बातों का प्रचार करने और लोगों को इन्हें समझाने में भारत सेवक समाज बहुत कुछ कर सकता है। जैसा कि मैंने अभी कहा, यह कार्य ऐसा है जिसमें एक गैर सरकारी संस्था होने के कारण आपको सहज ही सफलता मिल सकती है। मुझे इसमें तनिक भी संदेह नहीं कि जब हमारी योजनाएं कार्यान्वित की जा चुकी चुकेंगी और इस देश में सच्चा जनकल्याण स्थापित हो चुकेगा तो जनता में स्फूर्ति और उत्साह भरने तथा उन्हें जागरूक करने का श्रेय निश्चय ही भारत सेवक समाज को मिलेगा। हैदराबाद राज्य भारत सेवक समाज तथा खम्माम जिला भारत सेवक समाज ने अभी तक जो रचनात्मक कार्य किया है उसके लिए मैं उन्हें बधाई देता हूँ। इस काम के महत्व को केवल मिलों और पाठशालाओं तथा अस्पतालों की संख्या से ही नहीं आंका जा सकता है। महोदय, भारतीय पंचांग में गोपाष्टमी एक महत्वपूर्ण दिन है जो प्रतिवर्ष हमें अधिक आर्थिक व्यवस्था में गोधन के महत्व का स्मरण कराता है। देश के जीवन में गोधन के ऊंचे स्थान को माध्यम ध्यान में रखकर ही हमारे पूर्वजों ने इस दिन को राष्ट्रीय पर्व के रूप में मनाने का निश्चय किया था। गोधन की पूजा प्राचीन काल से इस दिन की विशेषता रही है। दुर्भाग्य से कालांतर में हम इस पर्व के वास्तविक उद्देश्य को भूल गए और गाय की पूजा मात्र से संतुष्ट होने लगे। इस पर्व के महत्व के विषय में जनता को ठीक रूप से अवगत कराने और पशुपालन में जनसाधारण की रुचि पैदा करने के उद्देश्य से स्वाधीनता के बाद गोपाष्टमी को राष्ट्रव्यापी उत्सव के रूप में मनाने का निश्चय किया गया। 1950-51 के अनुमान के अनुसार गोधन के द्वारा राष्ट्र की आय 660 करोड़ रुपए थी। यही कारण है कि दूसरी पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत रखे गए विकास कार्यक्रम में पशुपालन और नस्ल सुधार को इतना ऊंचा स्थान दिया गया है, जबकि पहली योजना में इस मद पर 22 करोड़ रुपए व्यय करने की व्यवस्था थी। दूसरी योजना में पशुपालन और दुग्धशाला आदि के लिए छप्पन करोड़ रुपए की राशि निर्धारित की गई है। यदि हम देहातों में रहने वाली देश की अधिकांश जनता को पूर्ण लाभ पहुंचाना चाहते हैं तो हमें पशुपालन और पशुओं के नस्ल सुधार के काम को अधिक महत्व देना पड़ेगा। साधारणतः हमारे देश में गाय को आदर की दृष्टि से देखा जाता है, किंतु इस आदर का आधार धार्मिक भावना है। जीवन में गाय की व्यवहारिक उपादेयता नहीं। धार्मिक भावना से इसका संबंध जोड़ने में भी मुझे कोई हानि नहीं दिखाई देती, किंतु केवल इसी विचार से गोसेवा का व्रत लेना और व्यवहारिक उपयोगिता को कोई स्थान न देना गोपाष्टमी की प्राचीन परंपरा के लिए घातक है। यदि हम इस पर्व के मनाने को सार्थक करना चाहते हैं तो हमें गाय की देखरेख और पशुपालन को एक व्यवसाय का रूप देना होगा अथवा इसका आधार आर्थिक मानना होगा और इसकी व्यवस्था लोगों के आर्थिक कल्याण की दृष्टि से करनी होगी। भावुकता में बुद्धि का पुट मिलाने से हम गोपाष्टमी पर्व की सार्थकता में भी वृद्धि नहीं करेंगे, बल्कि अपनी धार्मिक भावना की भी अधिक रक्षा कर सकेंगे। हमारे देश में प्रायः सभी भागों में पिंजरापोल और गौशालाएं धर्मार्थ संस्थाओं के रूप में चलाई जाती हैं। स्टॉप। ओके दोस्तों, आप लोग इसको प्रैक्टिस करिएगा और सभी लोग इसको ट्रांसक्राइब करेंगे। 140 शब्द प्रति मिनट की स्पीड से है।
उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिएगा ताकि वो भी इसका लाभ ले सकें। और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, जिससे आपको daily_dictation और उसका पीडीएफ मिल सके। पीडीएफ दोस्तों आपको हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएगा। टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अगर आप हमारे टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं तो आप टेलीग्राम गूगल प्ले स्टोर से इंस्टॉल करके उसमें STENO GURUJI सर्च करेंगे तो भी आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाएंगे और वहाँ से पीडीएफ डाउनलोड कर पाएंगे। अगर इस बुक ई बुक का दोस्तों अगर आपको पूरा पीडीएफ चाहिए तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है। और दोस्तों अगर आप daily_dictation चाहते हैं तो आप चाहें तो हमारे चैनल का membership ले सकते हैं या हमारे पेड ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए आप हमें मेल कर सकते हैं। हमारी मेल आईडी है studyforstenographer@gmail.com। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।